My dear student, स्वागत है आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल Apex Institute पे। जैसा कि हम लोग पिछले लेक्चर में पढ़ चुके हैं कि अम्ल एवं क्षारकों के भौतिक गुण क्या होते हैं, उन्हें सूचक सूचक किसे कहते हैं। तो कल हम लोगों ने पढ़ा था कि गंधी सूचक के बारे में, कृत्रिम सूचक और जो भी हमारे सूचक होते हैं उनके बारे में कल हमने डिस्कस किया था। तो आज हम देखते हैं कि अम्लों की रासायनिक गुण यानी कि केमिकल प्रॉपर्टीज अम्लों की क्या होती हैं। तो आइए देखते हैं कि अम्लों की प्रॉपर्टीज क्या होती हैं। तो वो होती हैं अम्लों की धातुओं के साथ क्रिया, यानी कि अम्लों की धातुओं के साथ क्रिया यानी कि रिएक्शन विद मेटल, यानी कि जब कोई भी अम्ल धातुओं के साथ क्रिया करता है तो वो हमारा क्या देता है। तो देखिए बेटा, जब कोई भी अम्ल लेते हैं वो जब धातुओं के साथ क्रिया करता है तो एक तो लवण बनाता है और दूसरा हाइड्रोजन गैस निकालता है। तो आइए देखते हैं कि अम्ल धातुओं के साथ क्रिया करके लवण तथा हाइड्रोजन गैस बनाते हैं। जैसे यहाँ पे कोई हमने धातु ली है, ठीक है, फिर जब उसकी धातुओं की हम अम्ल के साथ क्रिया कराते हैं तो वो लवण बनाता है और हाइड्रोजन गैस देता है। तो आइए एग्जाम्पल में देखते हैं। जैसे कि धातु में हमने एन ए यानी कि सोडियम हमने धातु लिया है प्लस एच सी एल। अब देखिए हमारा एच सी एल क्या है, ये हमारा एक धातु है, अरे एच सी एल सॉरी बेटा, एच सी एल हमारा एक अम्ल है और सोडियम क्या है हमारा धातु है। और जब ये दोनों रिएक्शन करेंगे, धातु सोडियम एच सी एल के साथ अभिक्रिया करेगा तो हमारा एन ए सी एल बनाएगा। अब एन ए सी एल क्या है, लवण है और प्लस हाइड्रोजन गैस। अब देखिए बेटा, यहाँ हम हाइड्रोजन गैस है इसलिए हम सिंगल नहीं लिख सकते, तो हाइड्रोजन गैस के अणु अवस्था में लिखने के लिए टू से मल्टीप्लाई करेंगे। अब देखिए जब हमने एच को टू से मल्टीप्लाई किया तो हमारे एच यहाँ पर भी हमें संतुलित समीकरण करने के लिए यहाँ भी टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो हमने यहाँ पे टू की, अब देखिए हमारे क्लोरीन भी यहाँ पे कितने हो गए, दो हो गए। अब हम जब इसे क्लोरीन को संतुलित करेंगे तो आगे टू का मल्टीप्लाई करेंगे। अब देखिए हमारे यहाँ पे सोडियम भी कितने हो गए, दो हो गए। तो जब सोडियम में दो लगाते हैं, अब हमारा ये समीकरण कैसा हो गया, संतुलित समीकरण हो गया। जैसे कि हम दूसरा देखते हैं अम्लों की धातु ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया। तो जो अम्ल हमारे होते हैं वो धातु ऑक्साइड के साथ भी अभिक्रिया करते हैं और धातुओं के साथ भी अभिक्रिया करते हैं। तो जब बेटा अम्ल हमारे धातु ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करते हैं तो वो एक तो लवण बनाते हैं और दूसरा हमारा क्या बनाते हैं, यहाँ पे जल का निर्माण करते हैं। तो देखिए धा-, अम्ल धातु ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करके वो धातु ऑक्साइड कैसे होगी, क्षारीय धातु ऑक्साइड होगी, के साथ अभिक्रिया करके लवण तथा जल का निर्माण करते हैं। जैसे कि यहाँ पे कोई हम धातु ऑक्साइड लेते हैं प्लस जब उसकी हम अम्ल के साथ अभिक्रिया कराते हैं तो वो लवण और हमारा जल बनाता है। जैसे हम यहाँ पे कोई धातु ऑक्साइड ले सकते हैं, जैसे कि हमारा कैल्शियम ऑक्साइड, अब देखिए कैल्शियम हमारा क्या है, एक धातु है। जब कैल्शियम के साथ हम ऑक्सीजन जोड़ते हैं तो वो हमारा धातु ऑक्साइड यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड बन गया, प्लस अम्ल जैसे कि एच सी एल, ये क्या हो गया हमारा धातु ऑक्साइड। जब हमारा धातु ऑक्साइड अम्ल के साथ अभिक्रिया करता है तो वो लवण का निर्माण करता है। तो यहाँ पे कैल्शियम जब क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करेगा तो लवण क्या बनाएगा, सी ए सी एल टू, यानी कि कैल्शियम क्लोराइड का निर्माण करेगा लवण, और प्लस जल एच टू ओ। तो आइए देखते हैं, समीकरण संतुलित करते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्लोरीन हमारे कितने हैं, दो हैं। तो जब हम क्लोरीन को संतुलित करते हैं तो आगे टू से मल्टीप्लाई करते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमारे एच टू हो गए और यहाँ पर भी हमारे एच कितने हैं, टू है। अब देखिए ऑक्सीजन एक है और कैल्शियम भी हमारा एक है, तो ये समीकरण हमारा संतुलित हो। देखिए बेटा, आप रास वो अम्लों के तीसरे रासायनिक गुण पे चलते हैं कि पहले तो अम्ल धातुओं के साथ क्रिया करते हैं, फिर अम्ल धातु ऑक्साइड के साथ क्रिया करते हैं, और जो तीसरा रासायनिक गुणधर्म है वो है हमारा कि अम्ल धातु कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया कैसे करते हैं। तो आइए देखते हैं कि अम्ल धातु कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया। तो अम्ल धातु कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया करके लवण, जल तथा कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकालते हैं। जैसे कि जब हम कोई धातु कार्बोनेट लेते हैं, जब हम उस पर अम्ल की क्रिया कराते हैं तो वो हमारा लवण बनाता है, दूसरा जल बनाता है, तीसरा हमारा कार्बन डाइऑक्साइड गैस देता है हमें। तो आइए एग्जाम्पल में देखते हैं। जैसे कि हमारा कैल्शियम, ये क्या है, हमारी कैल्शियम धातु है। जब ये कैल्शियम ऑक्साइड जुड़ता है तो वो धातु ऑक्साइड यानी कि कैल्शियम धातु ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके तो वो धातु ऑक्साइड कैल्शियम ऑक्साइड बन जाए। अब जब धातु कार्बोनेट यानी कि सी ए सी ओ थ्री या ये हमारा हो गया कैल्शियम कार्बोनेट, जब कोई अम्ल के साथ अभिक्रिया करता है, जैसे अम्ल हमने ले लिया एच सी एल, जब ये धातु कार्बोनेट अम्ल के साथ अभिक्रिया करता है तो लवण बनाता है। तो कैल्शियम का क्लोरीन के साथ लवण बनेगा तो क्या बनेगा, कैल्शियम क्लोराइड यानी कि C A C L two plus जल बनाएगा एच टू ओ और प्लस कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनाएगा। अब देखिए समीकरण संतुलित करते हैं। अब हमारे देखिए कैल्शियम यहाँ पे कितना ही है, एक है, तो कैल्शियम तो हमारा संतुलित है। अब देखिए दूसरा हम देखते हैं क्लोरीन। तो क्लोरीन हमारे अभिकारक में एक है और क्लोरीन हमारे उत्पाद में जब हम क्लोरीन देखते हैं तो वो हमारे क्लोरीन कितने हैं, दो। तो जब हम क्लोरीन को संतुलित करते हैं तो आगे यहाँ पे अभिकारक में टू से मल्टीप्लाई करते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमारे क्लोरीन दो हो गए, अब हाइड्रोजन कितने हैं, दो हैं यहाँ पे, और देखिए हाइड्रोजन हमारे यहाँ पर भी दो हैं। अब देखिए आगे बात करते हैं कि ऑक्सीजन कितने हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस में दो ऑक्सीजन है और हमारे यहाँ पे कैल्शियम कार्बोनेट में तीन ऑक्सीजन है। जो एक यहाँ पे ऑक्सीजन है वो यहाँ पे जल के साथ जुड़ गया। तो आगे देखते हैं कि क्षारक धातु, क्षारकों के रासायनिक गुणधर्म क्या होते हैं।
बेटा अम्लों के साथ साथ हमारे क्षारकों के भी कुछ रासायनिक गुण होते हैं, जो देखते हैं कि पहले जैसे कि अम्ल धातुओं के साथ क्रिया करते थे तो भी हाइड्रोजन गैस निकालते थे, और वैसे ही क्षारक जब हमारे धातुओं के साथ क्रिया करते हैं तो वो भी हमारे हाइड्रोजन गैस निकालते हैं। तो देखिए कि अम्ल क्षारकों के रासायनिक गुणधर्म यानी कि केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ बेस, यानी कि क्षारकों की हमारी रासायनिक प्रॉपर्टी यानी कि केमिकल प्रॉपर्टीज क्या होती है। तो पहले देखते हैं कि क्षारक धातु के साथ, जब क्षारक हमारे धातु के साथ क्रिया करते हैं तो वो हमारे लवण और जल, लवण तथा हाइड्रोजन गैस निकालते हैं। क्षारक जब हाइड, वो क्षारक जब धातु के साथ क्रिया करते हैं तो वो लवण तथा हाइड्रोजन गैस बनाते हैं। तो जैसे कोई भी हम क्षारक ले लें, जब उस पर धातुओं की धातुओं के साथ अभिक्रिया करते हैं तो वो हमारे लवण तथा हाइड्रोजन गैस निकालते हैं। जैसे एग्जाम्पल में देखते हैं N A O H plus जब वो हमारी कोई भी धातु लेते हैं, जैसे जिंक हमारी क्या है, एक धातु है, जब हमारी ये लवण बनाता है तो क्या बनाता है, यानी कि सोडियम जिंकेट। तो यहाँ फॉर्मूला होता है सोडियम जिंकेट का N A two Z N O two, यानी कि ये हमारा सोडियम जिंकेट, यानी कि ये हमारा सोडियम जिंकेट लवण बन गया, सोडियम जिंकेट। सोडियम जिंकेट यानी कि लवण तथा हाइड्रोजन गैस बनाता है। अब देखिए यहाँ पे समीकरण संतुलित करने के लिए सोडियम भी यहाँ पे कितने हमारे दो हैं, जेड एन एक है, ऑक्सीजन भी हमारे दो हैं और एच यहाँ पे दो हैं। तो जब हम समीकरण को संतुलित करते हैं तो आगे टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं। अब क्षारक भी दूसरी प्रॉपर्टीज होती है, वो क्षारक हमारे धातु अधातु ऑक्साइड के साथ भी हमारे अभिक्रिया करते हैं। तो जब हमारे क्षारक अधातु ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करते हैं तो लवण तथा जल बनाते हैं। तो जैसे कोई भी क्षारक ले लेते हैं, जब हमारे अधातु ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करते हैं तो वो हमारे लवण तथा जल बनाते हैं। जैसे क्षारक हमने लिया है, जैसे सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, ये हमारा हो गया बिना बुझा चूना। प्लस कोई भी अधातु ऑक्साइड लेते, जैसे कि हमारा कार्बन क्या है, एक अधातु है, जो आप लोगों को थर्ड चैप्टर में पढ़ने को मिलेगा धातु अधातु में। तो कार्बन हमारा एक अधातु है, जब ये ऑक्सीजन के साथ जुड़ता है तो ये हमारा कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि हमारी अधातु हो जाती है, तो ये हमारा लवण बनाता है। तो लवण यह बनाएगा कैल्शियम कार्बोनेट यानी कि C A C O three plus जल का निर्माण करता है। तो जब भी हमारे क्षारक किसी अधातु ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करते हैं तो लवण तथा जल का निर्माण करते हैं। तो आगे कल देखना ना भूले, कल हम आप लोगों को लवणों के कुछ रासायनिक।